हेलो फ्रेंड्स, Goldie's Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, फेस्टिवल शुरू हो गए हैं और इसे यादगार बनाने के लिए आज हम अपने किचन में शक्कर पारे बनाएंगे। लेकिन हमने यहाँ पर एक ट्विस्ट दिया है। हमने मैदे का इस्तेमाल ना करके सूजी का इस्तेमाल किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अपने किचन में और बना लेते हैं सूजी के शक्कर पारे। Goldie's Kitchen को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक करिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सूजी के शक्करपारे बनाने के लिए यहाँ पर हमने सूजी लिया है। हमने हाफ के जी के करीब सूजी लिया है। चीनी लिया है हमने 250 ग्राम। जितना हमने सूजी लिया है उसका आधा हमने चीनी का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर हमने एक कप दूध ले लिया है और इस दूध को हमने हल्का सा गुनगुना करके लिया है डो को तैयार करने के लिए। मोइन के लिए हमने रिफाइन ऑयल का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो डालडा या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शक्कर पारे को फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई में ऑयल ले लिया है, रिफाइन ऑयल का इस्तेमाल किया है। तो चलिए सबसे पहले हम शक्कर पारे का डो तैयार कर लेते हैं और नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं। शक्कर पारे के डो तैयार करने के लिए यहाँ पर हमने एक बोल ले लिया है। हमें बड़े बोल की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स को डाल देते हैं। सबसे पहले हम इसमें सूजी डालेंगे। हमने यहाँ पर आधा किलो के करीब सूजी लिया है, 500 ग्राम। यहाँ पर हमने बारीक सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप मोटे सूजी को ही मिक्सर जार में डालकर उसे एक से दो राउंड घुमा लीजिए, सूजी बारीक हो जाएगी। तो चलिए हम इसमें मोयन ऐड करते हैं। मोयन के लिए हमने घी का इस्तेमाल नहीं किया है, ऑयल लिया है हमने। आप चाहें तो इसमें घी या डालडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इस दोनों इंग्रेडिएंट्स को अपने हाथों से मिक्स करेंगे। हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि सूजी ऑब्जर्व कर ले ऑयल को। आप देख सकते हैं कि हमने सूजी और ऑयल को बहुत ही बढ़िया तरीके से मिक्स कर दिया है। लगभग एक मिनट तक हमने इसे मिलाया है ताकि दोनों इंग्रेडिएंट्स आपस में मिल जाएं। तो चलिए अब इसका हम एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। डो तैयार करने के लिए हमने दूध का इस्तेमाल किया है। दूध को हमने हल्का सा गुनगुना कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा हम इस तरीके से डालकर एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी। जब भी आप सूजी का डो तैयार कर रहे हैं, सबसे अच्छा होता है गरम दूध या गरम पानी का आप इस्तेमाल करिए। इससे क्या होता है कि सूजी बहुत जल्दी गरम दूध और पानी को सोख लेती है और जो डो है हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से बहुत ही जल्दी सॉफ्ट तैयार हो जाते हैं। हमें इस डो को तैयार करने के लिए लगभग पाँच से सात मिनट लग जाएंगे, इसीलिए ध्यान से इसे आप तैयार करिए।
सात मिनट हो चुके हैं और आप देखेंगे कि डो हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। हम इस डो को साइड में रख देंगे ताकि जो डो है हमारा हल्का सा फूल जाए। लगभग हम 10 मिनट के लिए इसे ढक कर साइड में रख देंगे और हम इसे छोड़ देंगे इसी तरीके से। यहाँ पर हमने डो बनाने के लिए जो दूध लिया था उसमें से थोड़ा सा दूध बच गया है। हमें ज़्यादा दूध की ज़रूरत नहीं पड़ी, हमने थोड़ा सा ही दूध का इस्तेमाल किया है। तो चलिए हम नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। रिफाइंड ऑयल का हमने इस्तेमाल किया है। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो डो है हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से फूल गया है। तो चलिए हम इसके शक्कर पारे तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने एक रोलिंग पैड ले लिया है। इस चकले पर हमें इसे बेलना है और हम इसमें ऑयल लगाएंगे। चकले के साथ साथ हमें बेलन पे भी ऑयल लगाना है ताकि जो हमारा शक्कर पारे का जो डो है वो इस पर चिपके नहीं। हम इस डो के तीन पार्ट करेंगे और यहाँ पर हमने एक पार्ट को तोड़कर हाथों में गोल गोल लोई बना ली है। तो चलिए हम इसे चकले पर रखते हैं इस तरीके से और हम इसे पहले गोल गोल बनाकर अच्छी तरीके से इसे फ्लैट करेंगे इस तरीके से। फ्लैट जैसे ही हो जाए हम इसे बेलन से बेल लेना है। हम इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे। हम डो को उठाने के बजाय चकले को ही घुमा लेंगे। इससे क्या होगा कि आपको बेलने में काफ़ी आसानी मिलेगी। आप देख सकते हैं कि हमारा डो अच्छे से हमने इसे बेल लिया है और ना ही ये ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा मोटा है। मैं इसकी थिकनेस आपको बताऊंगी। तो चलिए हम इसे सबसे पहले कट करेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले इसे स्क्वायर पीसेस में कट करेंगे। जो साइड के एक्स्ट्रा पार्ट हैं हम उसे निकाल लेंगे और फिर से इसे बेल कर हम अच्छे तरीके से शक्कर पारे तैयार कर सकते हैं इसके भी। यहाँ पर हमने इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर लिया है और एक्स्ट्रा पार्ट को हम निकाल रहे हैं। और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने स्क्वायर पीसेस में से कट कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे जिस तरीके की शक्कर पारे बनते हैं। सबसे पहले हम इसे लॉन्ग पीसेस में कट कर लेंगे इस तरीके से। हमने यहाँ पर इसे एक साइड से कट कर लिया है। तो चलिए चकले को घुमाकर हम दूसरे साइड से भी इसे कट कर लेते हैं। कट हो जाने के बाद ये छोटे-छोटे स्क्वायर पीसेस में दिखेंगे इस तरीके से आप देख रहे हैं। आप चाहें तो इसे डायमंड शेप में भी कट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस ना ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा मोटी है। बहुत बढ़िया तरीके से हमने इसे कट कर लिया है और अब हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे। हम सारे डो को इसी तरीके से बेल कर कट करके साइड में रख लेंगे।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने आधे डो को अच्छे से बेल कर कट करके रख लिया है और आधे को हम इसी तरीके से बाद में कट करेंगे। तो चलिए हम इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए यहाँ पर हमने ऑयल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और ऑयल हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से गर्म हो गया है और हम इसे इसी तरीके से एक एक करके डालेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे हम इसे नहीं पकाएंगे। हम इसे लगभग पाँच से छः बैच में फ्राई करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हमें इसे फ्राई करना है। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है और इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर होने तक हम इसे पकाएंगे। एक मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे और आप देख रहे हैं कि हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर धीरे धीरे ले रहा है। हमें इसे फ्राई करने में लगभग पाँच से सात मिनट लग जाएंगे। फ्लेम को मीडियम रखिए, हाई फ्लेम पे हमें इसे नहीं पकाना है। फेस्टिवल में आप मैदे के शक्करपारे तो खाए होंगे, लेकिन आप इस बार सूजी का ज़रूर ट्राई करिए। I am sure friends आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर ले चुका है। बहुत ही सुंदर कलर इसका आ गया है। तो चलिए हम इसे इस ऑयल में से बाहर निकाल लेते हैं और एक टिश्यू पेपर पे इसे रख लेते हैं। तो चलिए हम इसी तरीके से दूसरे बैच के शक्करपारे को भी फ्राई कर लेते हैं और उसे भी निकाल कर टिश्यू पेपर पे रख लेंगे। इस फेस्टिवल पे आप कुछ नया ट्राई करिए। आप मैदे के बजाय आप सूजी के शक्करपारे बनाइए, बहुत बढ़िया तरीके से ये तैयार होंगे और आप इसे स्टोर करके लगभग पंद्रह से एक महीने तक के लिए आप इसे रख सकते हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे सारे शक्करपारे फ्राई हो गए हैं। हमें इसे फ्राई करने में लगभग बीस से पच्चीस मिनट लगे हैं और ये अब हल्का सा ठंडा हो जाए तब हम इसका खुरमा तैयार करेंगे। चीनी की चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर हमने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन हमारा गर्म भी हो गया है। तो चलिए हम इसमें चीनी डाल देंगे। हमने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम के करीब शुगर लिया है और अब हम इसमें लगभग हाफ कप के करीब पानी डालेंगे। पानी हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो चीनी है हमारी वो जले नहीं। और अब हम इसे मेल्ट करेंगे। हमें इसे चाशनी बनाने के लिए लगभग पाँच से दस मिनट लगेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। सबसे पहले हम चीनी को मेल्ट होने तक पका लेंगे। जैसे ही चीनी पिघल जाएगी फिर उसके बाद हम फ्लेम को थोड़ा हाई कर देंगे और इसे कंटिन्यू स्टर करते रहेंगे इस तरीके से। हमें चीनी की तीन से चार तार की चाशनी चाहिए ताकि ये ठंडा हो तो जम जाए। और आप देख रहे हैं कि ये इसमें से बॉईल आना शुरू हो गया है और हम अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और कंटिन्यू इस तरीके से स्टर करते रहेंगे ताकि ये जल्दी से बन जाए।
लगभग पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और चाशनी हमारी तैयार हो गई है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ठीक हो गई है। मैं इसे छू कर दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं कि जो हमारी चाशनी है, चार से पाँच तार इसमें से निकल रहे हैं, यानी ये एकदम परफेक्ट बना है। और अब हम इस स्टेज पे फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अब हम इसमें सूजी के बनाए हुए शक्कर पारे को इसमें डालेंगे। चाशनी हमारी जैसे जैसे ठंडी होती जाएगी ये जमना शुरू हो जाएंगे। तो चलिए हम सूजी के बने शक्कर पारों को इसमें डाल देते हैं जो हमने फ्राई किया था। हम पूरे शक्कर पारों को डाल देंगे। यहाँ पर हमने सारे फ्राई किए हुए शक्कर पारों को डाल दिया है और अब हम इसे एक स्पैचुला के थ्रू कंटिन्यू स्टर करते रहेंगे ताकि सारे फ्राई किए हुए शक्कर पारों में चाशनी बहुत ही बढ़िया तरीके से मिल जाए, उसकी अच्छे से कोटिंग हो जाए। हम इसे तब तक मिक्स करते रहेंगे जब तक जो चीनी है हमारी अच्छे से जम ना जाए। आप इस शक्कर पारे को किसी भी फेस्टिवल पे बना सकते हैं, होली हो या दीपावली, आप इसे बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। लगभग एक महीने तक ये आराम से चल जाता है और ख़राब भी नहीं होते हैं जल्दी। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, चीनी हमारी अच्छे से जम चुकी है और हमारे सूजी के शक्कर पारे तैयार हो चुके हैं। तो चलिए हम इसे एक बड़े से बोल में निकालते हैं और ठंडा करके हम इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख देंगे। यहाँ पर हमने एक बोल लिया है और इसी बोल में हम सूजी के शक्कर पारों को डाल देंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने सूजी के शक्करपारे तैयार कर लिए हैं। आप इस शक्करपारे को किसी भी फेस्टिवल पे बनाइए, होली हो या दीपावली, और आप इसे बनाकर स्टोर करके रख लीजिए। बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, पिकनिक पे ले जाइए, कोई गेट टुगेदर पार्टी में रखिए, आराम से बहुत बढ़िया तरीके से ये चलते हैं, लोगों को बहुत पसंद आता है। I hope friends कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करिए। तब तक के लिए खाते रहिए, मस्त रहिए और इसी तरीके से देखते रहिए मेरा video. Thank you friends, bye bye.